इसमें सिर्फ कलर करना है और इसको पूरा बना के हो गया है, सिर्फ टेबल में इसको फिटिंग करना है।
ये कलर हो जाने के बाद एकदम शीशा जैसा बन जाएगा दोस्तों। इसमें सिर्फ थोड़ा सा पुट्टी करना है और बाद में पूरा कलर करके भी दिखाएंगे।
नमस्ते दोस्तों, और एक नया वीडियो में आप सभी को दिल से स्वागत करता हूं। ये जो लकड़ी का डिजाइन देख रहे हैं, इसको हमने कैसे बनाया है इस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिलेगा। और ये जो डिजाइन है इसको अभी इस सेंटर टेबल में हम फिटिंग करेंगे दोस्तों। अभी कलर नहीं हुआ है, लेकिन बाद में पूरा कलर करके इसमें हम फिटिंग करेंगे, उसको भी एक अलग टाइप से वीडियो बना के दिखाएंगे दोस्तों। और ये जो सेंटर टेबल है ये पूरा नीचे से लेके ऊपर तक पूरा डिजाइन हमने बनाया है दोस्तों।
ये जो लकड़ी का डिजाइन है सेंटर टेबल में भी लगा सकते हैं, या जो डाइनिंग टेबल है या रीडिंग टेबल है, कहीं पे भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं और देखने में बहुत ही एकदम बेहतरीन बना सकते हैं दोस्तों। और ये जो काम है, ये जो लकड़ी का जो डिज़ाइन का जो काम है, पूरा मैं बना के दिखाऊंगा इस वीडियो में।
और ऐसे ही लकड़ी में बहुत सारा डिज़ाइन बना सकते हैं दोस्तों। और इसमें इस वीडियो में मैं दो डिज़ाइन को बना के दिखाऊंगा। और ये जो टेबल है, ये जो सेंटर टेबल है, दूर से भी थोड़ा दिखा देता हूँ। देखिए इसको अभी देखने में कैसा लग रहा है। और ये जो सेंटर का जो लकड़ी है उसको मैं पूरा अभी बना के दिखाऊंगा। और इस काम को अगर अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करके बेल आइकन को भी दबा देना दोस्तों। मैं ऐसे ही कारपेंटर से रिलेटेड सभी वीडियो
मेरे चैनल पे लाता रहता हूं दोस्तों।
और ऐसे ही लकड़ी पे डिज़ाइन बना के आप ग्लास के जगह पे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो फिर इस डिज़ाइन को बनाने का काम को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। देखिए ये जो लकड़ी है इसको मैंने रंडा कर लिया है, एकदम अच्छी तरह से इसको रंडा कर लिया है, साइज भी कर लिया है। और इसका जो साइज है दो इंची दो सुद है। और इसको हमने पूरा लंबाई करके नहीं बनाया है दोस्तों, सोते सोते पीस में ही इसको बनाया है। और जो इसका जो लंबाई है साढ़े चार इंची में इसको कटिंग करूंगा। और कटिंग करने के लिए ये एक प्लाई का एक जुगाड़ मैंने बना लिया है और इसमें ये जो गुनिया है गुनिया को भी फिट कर दिया है। और ऐसे ही लकड़ी को हम ये जो गैप है गैप में इसको ऐसे हम भर देंगे। और गैप को भरने के बाद कटर मशीन चला देंगे, एकदम गुनिया से बराबर इसको कटिंग कर देंगे दोस्तों। देखिए इसको अभी मैं कटिंग करके दिखा देता हूँ। देखिए इसको ऐसे ही आप भी कटिंग कर सकते हैं। और इसमें लकड़ी को भर के आप एक सूत का भी कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए ये एक सूत का भी कटिंग इसमें हो जाता है। और ये जो माथे पे मैंने एक लकड़ी का बीट का टुकड़ा को लगा लिया है, उसमें ये टच कर देंगे और पूरा बराबर लकड़ी निकल जाएगा। और एक बात है, और ये जो लकड़ी है इसका जो लंबाई है ये साढ़े चार इंची में हमने कटिंग किया है। और इसका जो चौड़ाई है दो इंची दो सूत है, यानी कि चौड़ाई का हिसाब से
अगर दो इंची दो सुद होगा तो लंबाई भी साढ़े सात इंची होगा, यानी कि चौड़ाई जो है दो पीस आप जोड़ेंगे, जितना लंबा होगा उसके हिसाब से ही लंबाई का जो लकड़ी है उसको कटिंग करना है। ऐसे ही मैंने पूरा कटिंग कर लिया है। और कटिंग करने के लिए एक पतला जो लकड़ी है उसको भी नीचे के साइड में ऐसे घुसा के टाइट कर देना है दोस्तों, नहीं तो ये लकड़ी जो है ये थोड़ा इधर उधर हो जाएगा, कटर मशीन का जो ब्लेड है ब्लेड में लग जाएगा। इसलिए पीछे के साइड में जो पतला लकड़ी मैंने भर दिया था उसको भी आप एकदम ऐसे ही लगा लेना है टाइट करके। और पूरा लकड़ी को ऐसे ही पूरा कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। और ये जो लकड़ी है
अलग अलग कलर का मैंने यूज़ किया है दोस्तों, पाँच टाइप का लकड़ी है इसमें। और ये जो है लकड़ी पूरा कटिंग कर दिया है। और इसमें जो लकड़ी मैंने यूज़ किया है बहुत ही अच्छा क्वालिटी का लकड़ी है। और पाइन लकड़ी का भी यूज़ किया है, लेकिन बहुत चौड़ाई वाला लकड़ी से ही मैंने इसको निकाला है।
और टेबल का जो सेंटर का जो लकड़ी है उसमें मैंने ऐसे ही पूरा सोते सोते जो लकड़ी का पीस है उसको पूरा बिठा के अभी देख लिया है। देखिए कितना लकड़ी इसमें आएगा उसको मैंने देख लिया है। अभी और कटिंग करने का ज़रूरत नहीं है, ये जो मैंने कटिंग किया है इसी लकड़ी से ही पूरा बन जाएगा दोस्तों। देखिए ऐसे ही आप पहले एक फर्मा को बना के इसमें आप लगा लेना। कितना चौड़ाई वाला लकड़ी में आपको यूज़ करना है उसमें ही आप ऐसे पूरा पहले देख लेना। मैंने भी ऐसे पूरा देख लिया। और ये जो प्लाई है, प्लाई में इसको अभी मैं रख दूंगा, बाद में पूरा फेविकॉल लगा के इसको पेस्टिंग करके इसमें बिठा दूंगा। ऐसे ही पूरा फिर रख दिया है दोस्तों कि इधर उधर ना हो लकड़ी, और बाद में फिर लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसको देख के ही इसमें पूरा चिपका देंगे फेविकॉल से।
और ऐसा डिज़ाइन प्लाई में भी आप बना सकते हैं लकड़ी को लगा के, लेकिन प्लाई जो है ये अच्छा क्वालिटी का प्लाई को यूज़ करना पड़ेगा, तभी आपका जो डिज़ाइन है वो लास्टिंग करेगा। दोस्तों देखिए अभी मैंने इसमें लगाया है और जो टेबल का जो लकड़ी है उसको भी मैंने पूरा देख लिया है, ऊपर से भी एक बार लगा के देख लिया है। और सेंटर टेबल में भी पूरा मैंने टाइट फिटिंग करके इसको भर के देख लिया है। और एक डिज़ाइन को मैं दिखा रहा हूँ दोस्तों देखिए। और ये जो डिज़ाइन है ये थोड़ा सिंपल है, लेकिन इसको भी अगर आप बनाएंगे, कलर कर देंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में। और ये पूरा जो लकड़ी है इसको अभी ऐसे ही पूरा चिपकाना पड़ेगा। ये जो डिज़ाइन है इसको ही मैं अभी बनाऊंगा। अभी देखने में कैसा लग रहा है दोस्तों देखिए, और बाद में भी ऐसा ही लगेगा। इसमें पूरा नेचुरल कलर करूंगा मैं, कुछ भी कलर का इसमें मिक्स नहीं करूंगा। जो स्पीड पॉलिश है उसको ही करके सिलार, हैंड सिलार मार के मैं पूरा फिनिशिंग कर दूंगा दोस्तों। ये अभी पूरा फेविकॉल से पेस्टिंग कर दिया है देखिए। और फेविकॉल जो है मेरिट फेविकॉल मैंने यूज़ किया है।
जो फेविकॉल सनमाइका में यूज़ किया जाता है उसको ही मैंने इसमें लगा के अभी पूरा चिपका दिया है। और बीच बीच में एक दो पीस में दो एक किल मैंने मार के रख दिया है। ऐसे ही पूरा रखने से आपका जो
वो लकड़ी है उसको लगाने के लिए आपको थोड़ा आसान होगा। और अभी पूरा लकड़ी को मैंने सूखने के लिए रख दिया था, अभी सूख के हो गया है धूप में एक दिन पूरा रख के उसका बाद मैंने लाया है। अभी पूरा ये देखिए, ये जो लकड़ी है पूरा अभी चिपक गया है। और जो
कील जो मैंने मारा था कील को भी अभी उठा सकते हैं, क्योंकि फेविकॉल जो है पूरा एकदम लग गया है और पूरा सूख गया है, अभी कील का ज़रूरत नहीं है। अभी लगाने के बाद कटर मशीन से।
पूरा काट देंगे। अभी जो लकड़ी मैंने फर्मा के टाइप से बनाया था उसके हिसाब से पूरा कटिंग कर देंगे और जो टेबल है उसमें भर सकते हैं दोस्तों। ऐसे ही पूरा कटिंग कर लेना है। और जो लकड़ी टेबल में जो मैंने सुराई वाला जो लकड़ी अभी मैंने रखा है उसको पूरा साइज करके ही आप लगाना, तभी ये जो लकड़ी है अप डाउन नहीं होगा, क्योंकि लकड़ी भी साइज करना पड़ेगा, उसका जो मोटाई है उसको भी साइज करना पड़ेगा और सुराई को भी साइज करना पड़ेगा, तभी आपका जो लकड़ी है वो अप डाउन नहीं होगा। और जो मैंने अभी टुकड़ा जो काट के रखा है उसको भी फेंकना नहीं है, उसको भी साइड में आप लगा के जोड़ सकते हैं, ऐसे ही पूरा लगा सकते हैं। ऐसे ही जो डिज़ाइन है मैंने दो तीन डिज़ाइन को बना के रखा है, बाद में आप लोगों को दिखाएंगे। फिलहाल अभी ये जो डिज़ाइन है उसको मैं दिखा रहा हूँ, देख लीजिए अगर आपको भी ऐसे बनाना है तो। और ये जो साइड से निकला हुआ जो लकड़ी है इसमें भरूंगा दोस्तों, इसको भी नहीं फेंकना है। और इसको मैंने अभी पूरा भर लिया है और भरने के बाद पूरा कटिंग भी कर दिया है। अभी देखने में कैसा लग रहा है देखिए, अभी पूरा काम हो गया है। और इस काम को अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करके बेल आइकन को भी दबा देना। मिलेंगे एक नया वीडियो में।